विदुत विभाग जई और खंड अधिकारी करहल पर ट्यूब वैल कनेक्शन के नाम पर सुईधा सुल्क लेने का आरोब पीडित ने मुख्यमंत्री से की शिकायत की जाच आने पर खंड अधिकारी ने शिकायत करता का बनाया अपने बचाओं में मारपीट का वीडियो उत्तरपरदेश सरकार सबका साथ सबका विकास करने की तर्च पर लोगों को तरह तरह की योजनाय चला कर पात्र व्यक्तियों को लाब देने का काम कर रही है और हर व्यक्ति को लाब देने की बात करती हुई नजर आ रही है लेकिन कुछ ब्रष्ट अधिकारियों के चलते लाभारतियों को उसका लाब नहीं मिल पा रहा और यहीदी मिल भी गया तो उसके अवैद वसूली कर उसे लाब दिया जाता है लेकिन विदुत विभाग में रिश्वत लेने के बाद भी मनमानी रिश्वत न मिली तो उसका को नहीं किया जाता ऐसा ही जीता जाकता सबूत देखने को मिला जहां एक पीडिद ने विदुत नलकूप कनेक्शन करवाने के लिए कई बार ओनलाइन फॉर्म डाले लेकिन ब्रष्ट अधिकारियों के चलते हुए उसका कनेक्शन सुईदा सुल्क लेने के बावजूद भी अभी तक नहीं हो पाया जिसके करण उसके खेतों की फसल है जो की नश्ट हो चुकी है जी हां हम बात कर रहे हैं जनपद मैनपुरी के विदुत खंड करहल की करहल छेतर ग्राम नगरिया निवासी लाल सिंग कठेरिया ने नलकूप के नाम विदुत कनेक्शन के लिए कई और ओनलाइन फॉर्म डाले जिसकी कारवाई छेतरे जै को सोपी गई जिसने कनेक्शन के नाम पर बीस हजार की मांग करते हुए फाइल तो बना दी और कनेक्शन धारक को कारले बुला लिया इसके बाद उसे दस हजार की नगदी ले ली उसके बहुजूद भी उसे एक कने पर दिखाई दिया तो उसकी फाइल कैंसिल कर दी जिसके शिकायत पीडित लाल सिंग द्वारा मुख्य मंतरी योगिया दितिनाथ से की गई बेनपुरी से अमित कुमार की रिपोर्ट प्राइमेटी निउस क्या नमें दिया को नहारा लाल सीन हमें मौंबट पर नगरी आगे क्या पूरा में दिया तो यह लगार्ट अभी तनकिया था तो अमने दोरा आवेदन किया तो अज़गा अभी तनकिया था उच्छट, आई स्टोर अपके पास वह आया क्पश्ट, जेश्ट, जिस्च्छ उन्हें सर्वे देगा, मुझे बलाया, बलाकर का लाल तीन aline у उनुझे गाया, तो तो उनुझे गी, तो लालति ंुझे थयार रूप कर लेए, थैनुझे ऑऊका, उनुझे गाया, तो नहीं हो पाएगा तो हमने काई जवशार रुपए उब लोगा नहीं हो पाएगा तो हमने काई जाप 10,000 रुपए में पास है हम अटेटेज होंते चले आए चले आए उन्ते बिनने जो थी एफिर अमने थी लिख दुख लगवने कि लाप कर वह तेनी बार तीन लौफ आ पर भी नहीं पर उस दिन क्या घटना होई तुम्हारे उस ने यह घटना होई कि अठ्टेन साप ने हमको बलाया था महन पूरी जब हम गए तो ने की जहां चाही जहां चाही तो बिंदे ने अगर हमको कमरा में चार बजे के टाइम पर बंद कर लिया और हमारी मार पीट कर द इस आपने चाहिए इसलिए इसलिए इनने मार पीट के तुमने वार एक लाप शिकाई स्काई कियों की यह तो करेंगे तो नहीं नहीं देपाएगे हमारी मार पीट कर दिशालिया तने आपको गारी कर दो हम वहां से सब्ग गया फिर हती थी आपने बहरा तारीक को पांच-बजी को युदकारी में अगए ताने साब नहीं कि अध़ी नगलो की थी पर वहां तैज हमें साब के पास गए एसडीय इसढ़के पास गया इसदीयों साब का नमर है अमने तो आप जाए हैं पेफ साब ए लिए पिफु आयाई दोजिग अवने आपने तक की सित्धु पर लगा रहे हैं आपके च्छित में एक ग्राव करता है में इस ग्राव के रहने वाले लांसिंग में आरूप लाया है कि आपने दूवेल के नम पर 20,000 रूपे की दूपत मारगी जिसमें उसके बाद में उसे क्नेप्शन नहीं दिया गया और जब कहा गया तो उसको जो आपने सब्सक्राव करता है कि हमने 20,000 रूपे की इनसे मांग करी आज तक मैं इनकी सील्ड पे साइट पे आज तक मैं नहीं गया हूँ ना इनसे कहीं बाहर मिला हूँ तो इनका प्रथम आरूप तो बेबुनियाद है दूसरा आरूप इन्हों ने ये लिखाया है कि मैंने इनको बंद कमरे में मारा है 11 अगस्त 2020 को मोहदयलाल सिंग एक और इनके परिचित विक्ती है नाम नहीं पता मुझे उनके साथ मेरे आफिस में आये ते दफ्तर सुहम आये थे जिसका मेरे पास पूरा वीडियो रिकॉर्डिंग है जब से ये एंटरी किये थे और जब इन्होंने एक्जिट किया है पूरा करीबन दो हिस्सों में रिकॉर्डिंग है पूरी मेरे पास करीबन नहीं मेरे फोन में कर रहा था मुझे पता था या आदमी जूट बोलेगा मुझे पता था या आदमी जूट बोलेगा फर्दी अरूब लगाएगा इसलिए मैंने पहली ही कर रही है इसके बाद भी यहाँ से निकल के गए S.D.M. साब कहाँ शिकायद करी इन्होंने मेडिकल नहीं करवाया मैंने अगर जातिस हुचक शब्दों से गाली संबोदे दिन को कभी भी क्लियाओ या गाली दियो कुछ भी क्लियाओ तो वीडियो में होना चाहिए जोकी नहीं है ये भी मैं आपको बता दे है जी नहीं यदि मुझे जी वीडियो पूरा लगतार है पूरा लगतार वीडियो है मैं वीडियो की लंद भी आपको देखके बता दे रहा हूँ तो टोटल शोला मिनट का वीडियो है दो पार्ट्स में है बीज में पॉल आ गया था इसलिए डिस्कनेक्ट हो गया था जो कि आप फोन में वीडियो की टाइमिंग देख सकते हैं कि मुश्किल से पांस सेकेंड के लिए वीडियो बंद रहा था पांस सेकेंड में संबब नहीं है कि मैं उनको गाली पे दे लूँगा और मारिपीट भी करूँगा सब वहां के वहीं के वहीं बैठे रहेंगे कॉल आया था उसनकी कॉल रिकॉर्ड भी मैं चेक कर वा दूँगा कि वाकी कि समय पे कॉल आया है मेरे उपर लगाए गए सारे औरूप बेबुनियाद हैं अब इन्होंने आउरूप क्यों लगाए ये भी मैं आपको छोटी सी बाइट में बता दे रहा हूँ इन उभोक्ता ने जान भूज के विद्यो दुबाव के दबाव बनाके 5 HP का कनेक्शन लेना चाते हैं जिसमें ये 10 HP की मोटर चलाएंगे पहली बार उन्होंने 5 HP का कनेक्शन अपलाए किया बिना किसी टेक्निकल आदमी से पूछे ये मेरे दफतर आये मैंने इनको पुना बताया कि भाईया 5 HP के इनके कनेक्शन नहीं हो रहे है 10 HP से नीचे बोरिंग नहीं है यहाँ पे क्योंकि यहाँ पे water level काफी नीचे चला गया है फिर उन्होंने 10 HP का apply किया अवर अभी इंता गया इनकी site report लगाने अवर अभी इंता अधिकारी है site inspection के लिए वो site पे गया निरिक्षड किया इन्होंने जहां पे बोरिंग दिखाई वहां पे इनके भाई के साथ विवाद चल रहा था क्योंकि उसका इस्टिमेटर में उसका transformer की कॉस्ट भी होगी है जी हाँ वो 25 पच्चिस के विए की डीपी लगी है उस पे दो निल्पूप के connection ऑलड़ी चल रहे हैं तीसरा connection विभाग की नियमनुसार उनको किसी भी हालत में उस डीपी पे नहीं दिया दर सकता है क्योंकि असी प्रतिशत जो चमता होती परिवर्त की उससे अधा विद्योत विभाग उस पे लोड़ नहीं डाल सकता है connection नहीं दे सकता है अत्र की डीपी लगवानी पड़ेगी क्योंकि एक निची नल्पूप का connection है उसमें कितना खर्चा आएगा सब इसमें लगभा जितना जर्गारी सर यहीं है कि अब बात करें एक connection आपके ही बितने जलवार रहा है वहां पर जोड़ी से चलवारा रहा है नहीं दो connection आप इसके इसकी इसकी मेरे रहां सब्सक्राइब कोई भी संग्यान में लिखेट में मेरे कौस्ता किसी ने संग्यान में नहीं दिया है